आप नॉर्थ इंडिया के लोगों को आ, के अंदर स्पिरिट नहीं है, उनमें योग्यता की कमी है, कभी वहाँ के साउथ के लोगों में कमी है। अरे कमी लोगों में नहीं है, कमी आपके निर्णयों में है, कमी आपके सोच में है, कमी आपकी समझ में। हर चीज का ब्लेम। पहले तो कोशिश की जाती कि नेहरू जी को कैसे एंटर कराया जाए।
जी।
अब नेहरू जी को तो नहीं करा सकते, छह साल से आप हो सरकार में। फिर सोचा जाता चलो नेहरू जी छूट गए, इंदिरा जी को करा दो। चलो इंदिरा जी भी नहीं हो पाई तो चलो राजीव जी को करवा दो, वो भी कैसे कराएं, अरे नर्स मनमोहन सिंह जी को करा दो या और शास्त्री जी को करा दो, नरसिम्हा राव जी को, कोई नहीं हो पाया तो अब बोले क्या करें, बोले इनके ऊपर ही ठीकरा फोड़ दो, इन युवा लोगों पे जिसके बारे में और पूरी दुनिया में आज भारत को, भारत के युवाओं को के ऊपर पूरी दुनिया को गर्व है, उनको ऊपर ठीकरा फोड़ दिया गया कि ये।
जी।
अच्छा आप ये बताइए, millennial गाड़ियां नहीं खरीद रहे, इस बात का कौन सा आपका डेटा है <laughs> बताइए? और कौन क्यों नहीं खरीद रहे, कभी आपने ये सोचा क्यों नहीं खरीद रहे वो? उनके पास पैसा होगा, रोजगार होगा तो गाड़ी खरीदेगा। कभी आप ola uber के ब्रांड एम्बेसडर बन के बातें करते हो, ऐसे ना करिए। आप अपनी जिम्मेवारियों को समझिए और देश को एक वाइट पेपर इश्यू करिए कि आज क्या स्थिति है और इस स्थिति पे हम क्यों पहुंचे, और सबको कॉन्फिडेंस में लीजिए। आप हमको, हमसे घृणा मत कीजिए, हम आपको इस, इस मंदी से भी बाहर निकालने की योग्यता हमारे पास है, हमारे लोगों के पास है और हमने प्रूव किया है।
हम्म। जी।
हम आपको आज भी हम आपके साथ मिलके देश को इस भयंकर मंदी से बाहर निकालने के लिए तैयार है, पर आप तो लोगों के ऊपर आप ब्लेम कर रहे हो, ब्लेम गेम से काम नहीं चलेगा।
सर, मिलेनियल्स वैसे ही काफी दुखी है उस दिन से जब से हमने ये मैडम से सुना है, पर आई एम वेरी हैप्पी कि यहाँ पे all this youngsters are asking so many questions.
हम्म।
हमारी एक फ्रेंड है um, विनीत पांडे, वो she is asking like the budget which was present, uh, Nirmala, Nirmala sitharaman said that budget presented with a 10 years vision. Sir, आपका क्या कहना है, कितने यू टर्न्स ले लिए इस सरकार ने इस ये स्टेटमेंट करके?
मेरे को तो ये टेन डेज का भी विजन नहीं लगा। क्यों? <laughs> क्यों मैं उसका कारण दे रहा हूँ और मैं हम मेरे हर उत्तर का आपको तर्क दूंगा।
जी।
दस दिन के अंदर आपने जो एफपीआई पे टैक्स और सरचार्ज लगाया था, अपने निर्णय को वापस ले लिया।
हम्म। जी।
उसके बाद आ, आपने टैक्सेस का, कॉर्पोरेट टैक्सेस के अंदर आपने गिरावट करी। आप जो निर्णय लेते हो, और मैं तो कहता हूँ हम हाँ, जो रूलिंग पार्टी और हमारे जो भी सांसद है पार्लियामेंट में बैठते हैं, उनको पता ही नहीं है, उनको पता ही नहीं और बजट के डिसीजंस ले लिए जाते हैं।
हम्म।
क्या पार्लियामेंट में इस बारे में डिस्कस हुआ था? क्या पार्लियामेंट से जो बजट अप्रूव हुआ उसके अंदर इन चीज़ों का जिक्र था?
हम्म।
तो ये विजन नहीं है, ये एक डिजास्टर मैनेजमेंट की कोशिश की जा रही है। और इतने मैंने आपको दो यू टर्न तो बता दिया, मजाक बना के रख दिया। आप देखिए बड़े-बड़े अखबारों के मेजर हेडिंग्स आ रही है कि बजट इन इंस्टॉलमेंट्स, किश्तों में बजट, और लोग उसकी मजाक में कहते हैं अगली किस्त के लिए इंतजार कीजिए दो सप्ताह, दो सप्ताह बाद एक और यू टर्न का इंतजार कीजिए।
हम्म।
आप समझ नहीं पा रहे हो, हम बार-बार मांग कर रहे हैं कि ऐसी स्थिति में आपको एक वाइट पेपर जारी करना चाहिए, आपको फाइनेंशियल इमरजेंसी देश में घोषित करनी चाहिए, आपको हम लोग, हम लोगों को कॉन्फिडेंस में लेना चाहिए, हमें बुलाना चाहिए, हम आपकी सहायता करने के लिए तैयार हैं, पर आप नहीं मानते।
एग्जैक्टली सर बिल्कुल सर, उस वहीं आपको रोकते हुए, क्योंकि आप ये बात कह ही रहे हैं, अ फ्रेंड गौरव शर्मा वो कह रहे हैं कि because we have to be constructive in nature though we are in opposition. So वो कह रहे हैं कि आपको क्या लगता है कि सरकार का क्या डिस-, क्या डिसीजन लेना चाहिए जिससे डिमांड बूस्ट हो और इकोनॉमिक सिचुएशन बेटर हो पाए। This is what the youngsters in India are thinking.
और यह बहुत इन्होंने सकारात्मक सवाल पूछा है और इसका सकारात्मक जवाब भी मैं दूंगा।
गौरव शर्मा
देखिए, एक संसद में प्रधानमंत्री जी ने मजाक बनाया था एक बार, बोले थे मनरेगा को मैं कभी बंद नहीं करूंगा, ये आपकी नाकामयाबी का एक जीता जागता उदाहरण है। जबकि वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ ने क्या बोला कि आजाद हिंदुस्तान की पॉवर्टी एलिवेशन की सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे सफल स्कीम मनरेगा हुई। तो आपने मेरे से पूछा कि क्या करना चाहिए। जब तक लिक्विडिटी और पैसा जो बॉटम ऑफ पिरामिड पे है वहां तक नहीं पहुंचेगा, आप सप्लाई साइड के इंटरवेंशन से इकोनॉमी को इस मैस से बाहर नहीं निकाल पाओगे। इसलिए पहला तो आप ये करो कि मनरेगा को आप और सुदृढ़ बनाओ, उस पे और बड़ा आवंटन करो, क्योंकि उससे लिक्विडिटी डाउन द लाइन पहुंचती है। दूसरा, आप ये सोचो कि इकोनॉमी में पब्लिक और प्राइवेट इन्वेस्टमेंट में को कैसे, कैसे बढ़ाया जाए। उसको बढ़ाने के लिए आपको एक बिजनेसमैन को कॉन्फिडेंस में लेना पड़ेगा। पिछले दो महीने में हमने देखा सूरत में एक बहुत बड़े रियल एस्टेट के व्यापारी ने खुदकुशी कर ली, सीसीडी के चेयरमैन ने सुसाइड कर लिया।
जी।
इस तरह के वातावरण में कैसे आप बिजनेस करोगे? किसान दुखी, बिजनेसमैन दुखी, नौजवान दुखी। मैं, मैं, मैं आपको पूछता हूं कि मतलब कौन, कौन सा सेक्टर और कौन सा वर्ग है देश का जो आज इस इकोनॉमिक प्रक्रिया की हीट नहीं झेल रहा? लेब रिट्रेंचमेंट्स हो रहे हैं, मैसिव रिट्रेंचमेंट हो रहे हैं। नोटबंदी के बाद सीएमआई की रिपोर्ट है कि दो करोड़ लोगों ने अपनी नौकरियां गंवा दी, और आप कह रहे हो कि नहीं कुछ नहीं हो रहा, ये टेम्परेरी है, हम इससे बाहर निकल जाएंगे, आगे भविष्य सब अच्छा होगा। अरे भविष्य तो भारत का अच्छा ही होगा, इसमें कोई दो राय नहीं है, पर आपने ये जो मैन मेड डिजास्टर क्यों दिया हमको?
जी
हमने ऐसा क्या बिगाड़ा था? हम आठ परसेंट, नौ परसेंट, दस परसेंट की ग्रोथ पे ग्रो करने का सोच रहे थे और अनुकूल परिस्थितियां थी, फिर भी आज हम पांच परसेंट और अगले क्वार्टर में मोस्ट ऑफ द इकोनॉमिस्ट और एक्सपर्ट्स मानते हैं कि साढ़े चार परसेंट की ग्रोथ पे अगले क्वार्टर में आएंगे। तो मनरेगा को स्ट्रेंथन करो पहली बात, पब्लिक और प्राइवेट इन्वेस्टमेंट और कैपिटल फॉर्मेशन को स्ट्रेंथन करो दूसरी बात, और आप सप्लाई साइड जो जो इंटरवेंशन कर रहे हो उससे जब तक फायदा नहीं होगा जब तक डिमांड नहीं।
जी।
जैसे मैं क्या आपको सरल शब्दों में बताऊं कि आपने कंपनियों की टैक्स रेट कम करी, अब कंपनी की टैक्स रेट कम करने से आपकी उत्पाद की वैल्यू है वो थोड़ी सी कम हो जाएगी क्योंकि टैक्स कम लग रहा है, पर आदमी के पास पैसा ही नहीं है वो कैसे खरीदेगा? आप सौ रुपए की चीज आपने कम करके पंचानवे में कर दी, पर पंचानवे रुपए होंगे जब वो उस चीज का क्रय कर पाएगा ना।
Exactly, exactly.
तो इस खरीदने को हम डिमांड साइड बोल रहे हैं और ये सौ से पंचानवे हुआ ये सप्लाई साइड बोल रहे हैं। तो इस <coughs> इसको डिमांड साइड को क्रिएट करने के बारे में सोचा जाए। और लास्ट, चुनाव से पूर्व हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण स्कीम हमने कहा था, भारत के मतदाताओं को जब हम आशीर्वाद मांगने गए थे तो हमने न्याय स्कीम की बात करी थी, और न्याय स्कीम डीमोनेटाइजेशन नहीं रीमोनेटाइजेशन की स्कीम थी।
जी।
रीमोनेटाइजेशन मतलब आप जिन लोगों के घरों से आपने लिक्विडिटी निकाल ली उन लोगों के घरों में हम लिक्विडिटी पहुंचाना चाह रहे थे। आपको न्याय स्कीम से जरूर आपको तकलीफ हो सकती, स्कीम का नाम चेंज कर दो, पर ये चीजें करिए, ये positive.
पर एक पॉजिटिव सजेशन लेना इस सरकार को बहुत जरूरी है, and so that we can come out of this economic crisis.
Correct, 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 correct.
Now we have this technical question. Our friend uh, Love Datta, he, he mentions that recently Finance Minister Madam Sitharaman announced a reduction of corporate tax from 30% to 25%. How do you think this will boost our economy?
30 to 22 and 25 to 15%. So that was a, a reduction of the corporate tax for the manufacturing, new manufacturing companies. It was 25 to 15, and for other companies, uh, 30, 20, uh, 22.
To 25%.
I think he, he, he had uh, mistyped or something.
Okay.
Mm. So I, I think uh, uh, that's what I think I had answered, but again I am answering because it's a very pertinent point. I have two, uh, four issues on this. Number one. Number first issue is that, that by this we are going to lose 1.45 lakh crore rupees of revenue.
एक लाख पैंतालीस हजार करोड़ की रेवेन्यू में हमारी कमी आएगी। वो कहाँ से लाएंगे? मैडम सीतारमन जी हमें ये देश को ये भी बता देती, इससे हमारा फिस्कल डेफिसिट बढ़ेगा तो कितना बढ़ेगा। सीएजी की एक रिपोर्ट है पिछले साल के बारे में, हम नहीं कह रहे, सीएजी बोल रही है कि जो आप 3.3% फिस्कल डेफिसिट दिखाते हो वो वास्तव में 3.3% नहीं है, वो 5.8% ऑफ फिस्कल डेफिसिट है। तो पहला तो ये कैसे होगा। दूसरी बात, मैंने दूसरा पॉइंट ऑलरेडी डिस्कस कर लिया कि आप सप्लाई साइड इंटरवेंशन से कब तक रिवाइवल की सोचोगे, लोगों के हाथ में पैसा पहुंचाने की बात करो। मैं बार-बार मैंने कई जगह कई प्लेटफॉर्म पे बात करी कि एक ऐसा सेक्टर बताया जाए जिसकी टॉप लाइन, टॉप लाइन हम कहते हैं टेक्निकली सेल्स को, रेवेन्यूज को, जिसकी टॉप लाइन में 25 से 35% के बीच गिरावट नहीं हुई हो पिछले दो साल में।
हम्म
एक ऐसा सेक्टर बता दीजिए। Automobile, pen, cutlery, phone, bag, laptops, cameras, whatever I am seeing in this room, उन सब की बिक्री में 25 से 35% की गिरावट आई।
बिल्कुल।
तो ये, ये क्यों आई? क्योंकि आपके पास डिमांड्स, लोगों के पास खरीदने के लिए पैसा नहीं है, रोजगार नहीं है, लोग जिनके पास रोजगार है उनके सैलरी में भयंकर कटौतियां की जा रही है, तो कैसे होगा? तो दूस मैं एक मिनट ये लव का जो पूछा है उसका जवाब दे दूं।
सर एक फॉलोअप क्वेश्चन है कि जी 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 सॉरी जी सर जी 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 हम्म
तो पहला तो मैंने आपको ये बताया कि सप्लाई साइड से काम नहीं होगा, डिमांड को भी जनरेट करना पड़ेगा।
हम्म
दूसरा, ये फिस्कल डेफिसिट आप कैसे इससे पूरा करोगे। तीसरा एक बड़ा पिक सवाल मैं पूछता हूं माननीय वित्त मंत्री जी से, अगर वो ये फेसबुक लाइव से देख पा रही है या हमारे जो लोग उनसे पूछ सकते हैं कि मैम आपने तो पार्लियामेंट की गंभीरता और भूमिका पे ही सवाल उठा दिया।
जी।
आप पार्लियामेंट में बजट पास कराते हो और यहाँ एक महीने बाद आप बड़े-बड़े निर्णय करते हो। तो मैम उस बजट में इसका मतलब आपकी बजट जो आपने पास कराया उसकी आपकी प्रिपेयर्डनेस ही नहीं थी, आपको पता ही नहीं था कि आने वाला समय कैसा होगा।
हम्म
बजट तो वही तो बजट होता है कि आप फोरकास्ट करो कि आने वाला समय कैसा होगा, आप कर ही नहीं पाए थे जब भी आप निर्णय पे निर्णय बदल रहे हो।
जी। हम्म
और चौथा, विश्वसनीयता।
हम्म
आपको मैं बताऊं और एक आंकड़ों सहित बताऊंगा, आपने फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स अपना पैसा बाहर निकालना चालू कर दिया क्योंकि आपने उन पे टैक्स लगाया, आपने आनन फानन में अपने निर्णय को बदल दिया, पर एक बार जो मोमेंटम बाहर निकलने का चालू हो गया तो उसके बाद आपने भले उसका यू टर्न भी ले लिया तो वो वापस पैसा नहीं आया वापस, क्यों?
हम्म
इससे आपकी विश्वसनीयता, बजट मेकिंग की विश्वसनीयता पे सवाल हो गए। तो मुझे लगता है कि इन सब चीजों के साथ साथ डिमांड साइड को भी सोचे और वित्त मंत्री जी और प्रधानमंत्री जी से छोटा सा एक सवाल है, क्योंकि मैं भी एक छोटा करदाता हूँ।
हम्म।
आपने इनको तो दे दिया पच्चीस परसेंट से पंद्रह परसेंट, और जो छोटे करदाताओं ने, छोटे दुकानदारों ने आपको वोट दिया वो तीस परसेंट, इंडिविजुअल टैक्स तीस percent with surcharge and with cess तैतीस परसेंट। हमने ऐसा क्या गुनाह कर दिया कि आप हम जो रियायतें कंपनियों को दे रहे हो वो हमको नहीं दे रहे? तो ये एक, एक, एक बहुत बड़ा, एक बड़ा सवाल है। इसके बारे में सोचो कि आपने जिन लोगों ने आप पे भरोसा किया, कॉन्फिडेंस किया, रियायतें आपने उनको नहीं दी। पर हम तो फिर भी, मैं इंडिविजुअली बोलता हूं कि आप इससे अगर इकोनॉमी को रिवाइव होता हो तो हम तो उसके लिए भी तैयार हैं, पर इससे रिवाइव नहीं होगा क्योंकि सप्लाई साइड इंटरवेंशन से फायदा नहीं होगा जब तक डिमांड नहीं जनरेट होगी।
मनमोहन सिंह जी के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
मनमोहन सिंह जी के लिए मेरे पास और देश के पास सिर्फ एक ही शब्द है, विजनरी।
विजनरी, राइटली सर।
जिसने भारत की कल्पना उन्नीस सौ इक्यानवे में करी, जिसने एक समृद्ध भारत, एक न्यू मिडिल क्लास जो आज जो आप मैं हैं, आप मैं आज हम इस पटल तक आप आए हैं, वो उन्नीस सौ इक्यानवे के लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन के निर्णय हैं।
हम्म। हम्म।
तो एक विजनरी व्यक्ति, बस इसके अलावा मैं कुछ नहीं कहना, जिसने नोटबंदी के बाद घोषणा कर दी कि दो परसेंट जीडीपी गिरी, दो परसेंट गिर गई।
बिल्कुल।
तो ये, ये एक विजनरी व्यक्ति का लक्षण है।